परिचय। इस यूनिट में आपका स्वागत है। अब हम लोग ग्राफ्स और उनकी रिप्रेजेंटेशन को देखने जा रहे हैं। ग्राफ एक नियत नोड्स का सेट होता है, जिसमें नोड्स में मध्य एजेस होते हैं। ग्राफ्स को कंप्यूटेशनली उपयोगी बनाने के लिए उन्हें सुविधाजनक रूप से प्रोग्राम्स में रिप्रेजेंट करना होगा। ग्राफ्स के दो कंप्यूटर रिप्रेजेंटेशन होते हैं, adjacency matrix, adjacency lists. Adjacency matrix. आइए देखें एडजेसेंसी मैट्रिक्स क्या होती हैं और उसकी परिभाषा इस प्रकार से है। परिभाषा। एडजेसेंसी मैट्रिक्स एक ऐसा मैट्रिक्स है जो ऐसे ग्राफ को दर्शाता है जहां पर वर्टिसेस दूसरे वर्टिसेस के एडजेसेंट या नजदीक हों। N गुणा n मैट्रिक्स का प्रयोग करते हुए n वर्टिसेस के साथ डायरेक्टेड ग्राफ का रिप्रेजेंटेशन जहां open bracket I J close bracket का एंट्री एक है यदि वर्टेक्स या सिरा आई से वर्टेक्स या सिरा जे तक एक एज है, अन्यथा एंट्री शून्य होगा। भार को एंट्री के रूप में उपयोग करते हुए वेटेड ग्राफ को रिप्रेजेंट किया जाता है। Open bracket I J close bracket और open bracket J I close bracket दोनों में एक ही एंट्री या अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स का उपयोग करते हुए अनडायरेक्टेड ग्राफ को प्रस्तुत किया जा सकता है। एक एडजेसेंसी मैट्रिक्स के प्रत्येक सेल ए आई जे में शून्य होता है यदि आईवे और जेवें वर्टिसेस के मध्य एक एज हो, अन्यथा एक। इस प्रकार के रिप्रेजेंटेशन के हानि और लाभ पर चर्चा करने से पूर्व हम एक उदाहरण लेते हैं। एडजेसेंसी मैट्रिक्स लाभ। एडजेसेंसी मैट्रिक्स के साथ कार्य करना बहुत सुविधाजनक होता है। किसी एज का ऐड, रिमूव, ओ एक समय में किया जा सकता है, उतना ही समय चेक करने में लगता है यदि एक एज दो वर्टिसेस के मध्य हो। इसे प्रोग्राम करना भी काफी सरल है और हर प्रकार के ग्राफ ट्यूटोरियल में हम इस प्रकार की रिप्रेजेंटेशन का उपयोग करने जा रहे हैं। एडजेसेंसी मैट्रिक्स हानियां। एडजेसेंसी मैट्रिक्स में बड़े-बड़े ग्राफ्स को स्टोर करने के लिए ज्यादा मेमोरी की आवश्यकता होती है। सभी ग्राफ्स को दो वर्गों में बांटा जा सकता है, स्पार्स और डेंस ग्राफ्स। स्पार्स ग्राफ्स में किनारे ज्यादा नहीं होते हैं, यानी एजेस की संख्या वर्टिसेस की संख्या के वर्ग की तुलना में काफी कम होती है। Modulus of E less than less than modulus V दो क्लोज ब्रैकेट डेंस ग्राफ्स में एजेस की संख्या वर्टिसेस की संख्या के वर्ग के तुलनीय होती है। एडजेसेंसी मैट्रिक्स डेंस ग्राफ्स के लिए सर्वोत्कृष्ट है, लेकिन स्पार्स ग्राफ्स के लिए निरर्थक है। एडजेसेंसी मैट्रिक्स का अगला दोष है कि कई एल्गोरिथम में आपको वर्तमान वर्टेक्स के एडजेसेंट एजेस को जानने की आवश्यकता पड़ती है। एडजेसेंसी मैट्रिक्स के माध्यम से इस प्रकार की जानकारियों को आरेखित करने के लिए आपको संबंधित रो को स्कैन करना पड़ता है, जिसका परिणाम स्वरूप O open bracket modulus V close bracket complexity होता है। DFS या इस पर आधारित एल्गोरिथम के लिए एडजेसेंसी मैट्रिक्स का उपयोग करने के परिणाम स्वरूप सामान्यतः O open bracket modulus of V दो क्लोज ब्रैकेट कॉम्प्लेक्सिटी होती है, जबकि इसको एडजेसेंसी लिस्ट का उपयोग करते समय O open bracket modulus V जमा मॉडुलस E क्लोज ब्रैकेट तक रिड्यूस किया जा सकता है। अब इसका आखिरी दोष जिसकी ओर हम आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहते हैं, वह यह है कि एडजेसेंसी मैट्रिक्स में वर्टेक्स को जोड़ने और घटाने में काफ़ी मशक्कत करनी पड़ती है। यदि ग्राफ का उपयोग केवल विश्लेषण के लिए किया गया हो तो यह आवश्यक नहीं है, लेकिन यदि आप पूर्ण डायनामिक संरचना बनाना चाहते हैं तो एडजेसेंसी मैट्रिक्स का उपयोग बड़े ग्राफ्स बनाने की प्रक्रिया को काफ़ी धीमा कर देता है। सारांश यह है, एडजेसेंसी मैट्रिक्स स्पार्स ग्राफ्स के लिए एक अच्छा समाधान है, जिसका तात्पर्य वर्टिसेस की नियत संख्या है। इस तरीके से हम दिए हुए ग्राफ के लिए मैट्रिक्स कंप्यूट करते हैं। आइए विभिन्न परिदृश्यों वाला उदाहरण देखें। ग्राफ और उसके संबंधित ग्राफ का पता लगाएँ। एजेस रहित वर्टेक्स के लिए एडजेसेंसी मैट्रिक्स के लिए प्रोग्राम। एडजेसेंसी लिस्ट। इस प्रकार का ग्राफ रिप्रेजेंटेशन एक प्रकार से एडजेसेंसी मैट्रिक्स का विकल्प है। इसमें अत्यधिक मेमोरी की आवश्यकता नहीं होती है और विशेष परिस्थितियों में इसका प्रदर्शन एडजेसेंसी मैट्रिक्स से बेहतर हो सकता है। हर सिरे या वर्टेक्स के लिए एडजेसेंसी लिस्ट वर्टिसेस की लिस्ट का संग्रह करती है, जो वर्तमान वर्टेक्स के एडजेसेंट में है। एडजेसेंसी लिस्ट लाभ।
एडजेसेंसी लिस्ट हमें एडजेसेंसी मैट्रिक्स की अपेक्षा ग्राफ को और अधिक संक्षिप्त ढंग से संग्रह करने का अवसर देती है, लेकिन ग्राफ डेंस होते ही यह अंतर कम हो जाता है। अगला लाभ यह है कि एडजेसेंसी लिस्ट एडजेसेंट वर्टिसेस की लिस्ट को O एक समय में प्राप्त करने देती है, जो कि कुछ एल्गोरिथम्स के लिए एक बड़ा लाभ होता है। एडजेसेंसी लिस्ट हानियाँ। एडजेसेंसी मैट्रिक्स की तरह एडजेसेंसी लिस्ट से एजेस को जोड़ना या घटाना आसान नहीं होता है। यदि वर्टिसेस की संख्या में डायनेमिकली चेंज आवश्यक हो तो एडजेसेंसी लिस्ट हमको कुशलतापूर्वक कार्यान्वयन नहीं करने देती है। नए वर्टेक्स को जोड़ने में O open bracket V close bracket, लेकिन रिमूव करने से परिणाम में O open bracket E close bracket complexity आती है। सारांश में एडजेसेंसी मैट्रिक्स की तुलना में एडजेसेंसी लिस्ट स्पार्स ग्राफ्स के लिए अच्छा समाधान है और हम वर्टिसेस की संख्या में और कुशलता से परिवर्तन कर सकते हैं, लेकिन फिर भी डायनामिक ग्राफ्स के स्टोरेज के और भी कई अच्छे समाधान हैं।